आस्मान पेगाम नमबर आट मकाश्वा 20 बाब 11 अपनर आयाद फिर मैंने एक बड़ा सफ़े तक्त और उसको जो उस पर बैठा हुआ था देखा जिसके सामने से जमीन और आस्मान भाग गए और उन्हें कहीं जगा न मिली फिर मैंने च्छोटे बड़े सब मुड़ों को उस तक्त के सामने खड़े हुए देखा और किताबें खोली गए और अजा एक और चिताब कोली गई यानि किताब हायाद और जिस तरह उन किताबों में लिखा हुआ था उनके आमाल के मुताबक मुर्दों का इंसाफ किया गया और समंदर ने अपने अंदर के मुर्दों को दे दिया और मौत और आलम अर्वाह ने अपने अंदर के मुर्दों को दे दिया और उन में से हर एक आमाल के मौफ़िक उसका इनसाफ किया गया फिर मौत और आलम अर्वाह आग की जील में डाले गए ये आग की जील दूसरी मौत है और जिस किसी का नाम किताब हायात में लिखा हुआ ना मिला वो आग की जील में डाला गया मानमिन सेंटरल चर्च बहुत सी वाकामी और हजारों बैल उक्वामी कलीसियाओं पर मुच्तमिल है जो दुनिया की बेश्टर मौलक जैसे केनिया, अमरीका, कैनिडा, जापान, फरांस, इंडिया, फिलिपिन्स और हंडरास में वाके हैं रेवन डाक्टर जे रोकली ने पूरी दुनिया के मौलक में क्रुसेड्स किये हैं जिनमें यूगेंडा, कैनिया, जापान, पाकिस्तान, फिलिपिन्स, हंडरास, इंडिया, रूस, जर्मनी, पेरू, कांगो और न्यूज़क अमरीका शामिन हैं हालिया क्रुसेड्स जो के मेडिसन स्कوائر गार्डन न्यूज़क में हुआ, जिसे 200 से जाइद मौलक में सैटलाइट के जरीरे से बरहरात नशर किया गया, उनकी रोहानी शिफाय या इवदात को, दुनिया भर में मुखतलिफ नशियाती जराय से, जिनमें सैटलाइट टी मसीह में अजीज़ भाई और बेहनों और पूरी दुनिया में 5400 कलीसियाई शाखों के मिम्बरान कोरिया की कलीसियाई शाखों और मकामी अबादगाहों के मिम्बरान और वो तमाम बेहन और भाई जो इस अबादत में शरीक हैं और इस पेगाम को बज़िया सैटलाइट और इंटरनेट सुन रहे हैं और जी सी अन टी वी के तमाम नाजरीन ये आस्मान सीरीज के लेक्चर्स का आठवाई जलास है निजातियाफता रूहों के हमारे खुदावन दूलहा के साथ हजार साला बाशाहत में वक्त गुजारने के बाद अजीम अदालत होगी मैं इस अदालत के बारे में बार्ण में बयान करूंगा अजीम अदालत की नौईयत को बयान करने के लिए वो हवाला बयान करूंगा जो पौलूस रसूल ने बयान किया मकाशवा 20 बाब 11 आयत कहती है फिर मैंने एक बड़ा सफ़े तख्त और उसको जो उसके उपर बैठा हुआ था देखा उसने खुदा को देखा जो अधीम अदालत का मुसिख है यहां चुदा मुसिख की तरफ से आने वाली रोच्नी अतनी साफ और शिफा थी कि उसने कहा कि ये एक सफ़े तख्त था हम इसे अधीम सफ़े तख्त की अधालत कहते हैं ऐसा इसलिए है क्योंकि खुदा ये अदालत अजीम सफ़े तक्त पर बैठ कर लगाता है। इसके बारे में आपके जहर में क्या आ रहा है? जब आप इस अधीम सफ़ेद अदालत का तस्वर करते हैं, तो आप मेंसे किसी को भी इस बारे में गमगीन या परेशान नहीं होना है, बलके आपको अपने इनामात का सोच कर खुश और पुरूमीद होना चाहिए। हमारे खुदा का अजीम याम अदालत यक तरफा नहीं या मजबूत लोगों की तरफदारी में नहीं है, बलके ये मुकमल तोर पर दुरूस और बिलकुल ठीक है। मैं उमीद करता हूँ कि आप याद रखेंगे कि ऐसा एक अजीम याम अदालत है और आप ऐसी वफादार जिन्दगी गुजारेंगे जो ना सिर्फ इनसानों बलके खुदा के सामने भी वफादार होगी। ऐसा करने से मैं यसुमसी के नाम में दौा करता हूँ कि अजीम अदालत आपके लिए बाएस इज्जत और खुछगवार दिन बन जाए। मसीह में अजीज भाई और वेहनों जोलाई 1982 में जब मैं इस कलीसिया के आगास के लिए दौा कर रहा था तो खुदा ने मुझे अजीम अदालत का मन्जर दिखाया। उस वक्त खुदा के तक्त के सामने यसु और मुसा थे। और वो लोग जो जूरी में शामल थे तक्त के गिर्द कतार में खड़े थे। पिछले वाईजों में और किताबों में मैंने वदाहत की है कि खुदा अपनी अदालत में बगएर किसी गलती के बिलकुल दुर्स्त है। और इसके बावजूद वो आखरी अदालत का इंतजाम करता है जिसमें यसु अपने तमाम तर महबत के साथ वकील का किरदार नभा रहा है और मुसा वकील सफाई का किरदार कर रहा है इसके इलावा वो भी जो जूरी में शामल है। हाँ ये वजाहत दुर्स्त है। मैंने जूरी के अरकान की तादाद नहीं गिनी लेकिन मेरा अंदादा है कि ये 24 के करीब होंगे। लेकिन जैसे जैसे मैं रोहाई तर्वियत से गुजर रहा हूं खुदा बाप मुझे रोहानियत के बारे में मजीद गहराई से बता रहा है। और वो मुझे अजीम अदालत के बारे में भी जानने का मौका फरहम कर रहा है। वो मुझे उस जगा का बता रहा है जहां अदालत होगी। और वो मुझे अदालत की कारवाई के बारे में भी बता रहा है। और वो मुझे ये भी बताता है कि वो मुकाश्वा के अवाज की सीरीज में मजीद गहराई में इस हवाले से बताने वाला था हम जिस्मानी लिहाज से रूहानी सल्टनत का मफ़ूम नहीं समझ सकते हमें रूहानी मकामात के बारे में भी जानना है जब मैंने मुकदस सर्जमीन के दोरे के दोरान मिसर की सहर की तो मैंने एहराम के सामने अपने कारकुनों के साथ तस्वीरें उतरवाई उन तस्वीरों में यूएफोज भी तस्वीर में आ गए और आप मेंसे बहुत सौने वीडियो फिल्म में उन यूएफो उसको देखा है एक लम्हे में वो नमोदार होकर गाइब हो जाते हैं मैं उस वक्त इसकी वज़ा ना समझ सका लेकिन पिछले हफ़ते खुदाबाप ने मुझे इस बारे में वज़ाहत से बताया इस तस्वीर में यूएफो बहुत वाज़े अंदाज में दिखाई दिया दुनिया में बहुत से लोग यूएफो के वजूद पर यकीन नहीं रखते लेकिन यूएफो वाकई वजूद रखते हैं और हमारे खुदाबाप ने पिछले हफ़ते तफसील से इस चीवजाहत की है खुदा ने मुझे बताया कि क्यूँ यूएफो अचानक दूमदार होकर गाइब हो जाते हैं और उनका हुझम क्या है और वो दूसे आसमान से कैसे आते हैं हम महत इनसानी और जिसमानी इल्म से यूएफो के वजूद के ख्याल को गिरिफ्ट में नहीं ले सकते इसके लिए हमें रुहानी इल्म की जूरूर्त है इसलिए जिस तरह मेरी रुहानी तर्वियत का मुकाम बढ़ता गया और मैंने मजीद रोहानी माकमात के बारे में जाना तो खुदा ने मुझे और ज्यादा गहराई से वदाहत की इसलिए आपको इस वाद को जिस्मानी लहाद से समझने की कोशिश नहीं करनी चाहिए क्योंकि हो सकता है कि आप इसका गलत मफ़ूम ले या फिर इसको बिलकुल समझ ही ना पाएं अब मैं आपको उस अजीम सफ़य तक्त के बारे में बताऊंगा जहां खुदा बाब बैठ कर अदालत करेगा खुदा का हकी की तक्त चौथे आसमान पर वाकिए है और तीसे आसमान के बिलकुल उपर भी एक तक्त है जो कि नए यरुशलम का नुक्ता अरूज है खुदा ज़्यादा तर चौथे आसमान पर क्याम करता है लेकिन जब वो नीचे नए यरुशलम पर आता है तो वहां भी उसके पास ठहरने की जगा है इस दुनिया के बाशा भी अपने महलों में ठहरते हैं लेकिन जब कभी वो दौरे पर या अराम के लिए किसी जगा जाते हैं तो उनके पास ठहरने की खास दूसरी जगें होती है मिसाल के तौर पर रिपबलिक आफ कोरिया के सदर के पास पूरे मुल्क में ठहरने के लिए खास रहाश गाएं है आज कल कोरिया के मौजूद सदर लोगों को अपनी खुसूसी रहाश गाहों में आने की इजाज़त देते हैं जब कभी वो उनके पास आना चाहें तो दूबई के बाशा के पास अपने मुल्क में जाती और खुसूसी रहाश गाही है उसकी कुछ बेगमात हैं जिनके पास अपने अपने महल हैं चुनाशे बाशा और उसकी बेगमात यानि सब के पास अपने अपने जाती महल है बाशा जिस महल या रहाश गाह में ठहरना चाहे रह सकता है ये महल और रहाश गाहें बहुत बड़ी हैं ऐसी रहजगाएं और महल चीन और इसराइल में मौजूद हैं। बाइबल में हम देखते हैं कि इसराइल के बाशाहों ने अपने लिए और अपनी बेगमात के लिए महल बनाए। बिल्कुल इसी तरह खुदा का हकीकी और अस्ती तक्त चौथे आस्मान पर मौजूद है। ल आसमान की रहजगाह का तीसे आसमान की रहजगाह से मWाज़ना किया जा सकता है। चौते ओ क्त यौधे तक्त और इसके एरदगर्यद की जगाह के ये तस्वर इस से कही वसी है। ने यौर शरब में खुदा बाब का तक्त जलाल के नूर से मनवर है और इसके इर्दगिर्द कौसे कजा है जो कोई इसकी जाने देखता है कौसे कजा उसे सुकून और रुख की मामूरी देती है लेकिन अजीम सफेद तक्त जहां पर खुदा अदालत करेगा उसका मफ़ूम बहुत फर्क है क्या आप अंदादा कर सकते हैं कि तीसे आस्मान पर खुदा का तक्त किस कदर वसीय औरीज है हमारे यसो मसीख की क्यामगाह यानि उसका किला साउट कोरिया से 19 गुना बड़ा है उसकी रहाशगाह में उसके शागिर्दों और उन खावातीन के लिए घर है जिन्होंने उसकी जमीनी खिदमत के दौरान उसका साथ दिया वो पेगंबर जो फिरदौस में अबल दरजे पर होंगे उनकी गाहे खुदा बाप, यसू और रुखल कुदस के किलों के दर्मयान होंगी उन पेगंबरों की रहाशगाहे खुदा-थिंप की रहाशगाहों के अंदर नहीं बल्के बाहिरलग वाके होंगी उनकी रहेशगाहें बड़े किलों की मानित होंगी हरता के नजात की आफता रोहें इस किसम का बड़ा इख्तियार महसूस करेंगी कि वो तक्त की जानिब अपनी नज़े बलंद करने की जसारत नहीं कर सकेंगी वो जो गयर नजात की आफता हैं वो खौफजदा होंगे और कामते हुए तक्त की जानिब देखेंगे अजीज टेलिवियन के नाजरीन अजीम सफे तक्त की अदालत कहां वाकि होगी अगर आपने किताब हैवन टू पढ़ी है तो आपको पता होगा कि अजीम अदालत के लिए नए यरुशलम के बाहर एक आरजी तक्त का क्याम होगा जहां अदालत होगी नए यरुशलम के बाहर ये जगा कहां है ये इस जमीन पर पहले आस्मान में होगी जहां हम रह रहे हैं पिछले जलास में मैंने आपको बताया था कि हजार साला बाशाहत के एक्तिताम पर वो शेतानी रूहें जो अथा गहराईयों में कैद थी जमीन के नफसानी लोगों को वर्गलाने के लिए अजाद की जाएंगी और नफसानी लोग उस के लिए पर हमले की कोशिश करेंगे जहां रूहानी लोग रह रहे होंगे उस वक्त खुदा आस्मान से आग नादल करेगा ताके ये नफसानी इनसान तबाह हो और शेतानी रूहें या तो गंदक की आग में डाली जाएंगी या फिर जहन्न में अथा गहराईयों में जाएंगी जब इस तरह से शेतानी रूहों की अदालत हो जाएगी तो ये जमीन फिर से पुर सकून और पुर अमन हो जाएगी और फिर खुदा बाप इस जमीन पर आखरी अदालत के लिए आएगा जब उसने आगाज में जमीन और आस्मान को खल्क किया तो खुदा बाप इस जमीन पर खुदा बेटे और खुदा रुह कुदुस के हमरा नीचे आया जैसा के पैदाश के पहले बाप दो आयत में मरकूम है खुदा की रुख पानी की सता पर जुमश करती थी जब उसने ये जमीन बनाई जिस पर इनसानों की काश्ट का अमल होना था तो खुदा खुद जमीन पर आया और देखा कि जमीन को किस शेय की जरूरत है और वो इसे कैसे बनाएगा और उसने ये सब कुछ अपनी भरपूर तवज्जों से बनाया खुदा तसलीथ इस जमीन पर आया जब इनसानों की काश्ट के नुक्ता अरूँज पर और और वो आखरी अदारट के मौके दोबारा इस जमीन पर आयेगा जबके इनसानी काश्ट का इ competit अबाइगा इस मौके पर ये सुज्जों इनसान के बेटे की शकल में होगा और खुदाबाब अजीम अदालत का रूप अख्तियार करेगा अजीम सफेद तक्त की अदालत खुदा ए तसलीस के हाथों होगी जो कि इस जमीन पर एक खास रूप में आएगा जो पहले बियान की जा चुकी है इस तरह लोग ये समझने के काबिल होंगे जो वाकियात अदालत के रोज रूनमा हो रहे हैं वाकियी हकी है और हर एक जो कुछ हो रहा है उसे देखने और सुनने के काबिल होगा बाद अकाद खुदा अपना रूप इक्तियार करता है और बाद अकाद नहीं करता जब वो चौथे आसमान में दाखिल होता है तो मौजूदा शकल इक्तियार नहीं करता बलके आवाज और रौश्टी के साथ जहूर पजीर होता है अजीम सुफेद तक की अदारत के बाद बाप खुदा अपने दो बेटों और पहरे दर्जे के पेगंबरों को चौथे आसमान पर बुलाएगा इस मौके पर खुदा इनसानों जैसे रूप इक्तियार करेगा यकिनन खुदा तीसरे आसमान में भी आएगा और वो दिखाई नहीं देगा इस तरह अगर जुरूरी हुआ तो खुदा अपनी दिखाई देने वाले रूप को इक्तियार करेगा और इनसानों जैसा रूप इक्तियार नहीं करेगा खुदा ये तसलीस के तीनों रूप एक शकल इक्तियार करेंगे और वो रूहें और जाने जिनकी अदालत होगी Wür अपने जिसमों के साथ अधारत में खड़ी होंगी निजात याफ़ता रूठे से ही अपने जी उठे जिसम हासिल कर लेंगी जब यशू बातलों में आएगा हताके वो रूठे जो पाताल में तकलीफ में मुब्तिला होंगी वो मुनासिब जिसम के साथ अपना फैसला सुनेंगी आज की तिलावत में तेरवी आयत इसके बारे में बताती है और समंदर ने अपने अंदर के मुर्दों को दे दिया और मौत और आलम रवाह ने अपने अंदर के मुर्दों को दे दिया और उन में से हर एक के आमार के मौफिक उसका इंसाफ किया गया ये कहती है कि समंदर और जहन्म अपने मुर्दों को दे देंगे जो उनके अंदर थे पहरे नमबर पर समंदर का रुहानी मतलब ये जमीन है यानि के दुनिया वो लोग जो इस पर मरते हैं उनके जिसम जमीन में दफनाए जाते हैं और वो खाक में वापस लोट जाएंगे और जब अधारत होगी तो समंदर यानि के ये जमीन उन मुर्दों को दे देगी जो इस जमीन पर मरे थे चुनाचे वो जो निजातियाफ़ता नहीं हैं उनके साथ भी उनकी रूफ और जान होंगे ताके रूफ जान और जिसम की तक्मील हो सके लेकिन उनकी रूहें जो निजात की आफ़ता नहीं हैं वो महज तेज रफ़तारी की खासियत के हामिल होंगी और वो एक मुर्दा रूह होगी जो के खुदा के साथ बिलकुल भी गुफटगू नहीं कर सकती और जो जिसम उनके पास अजीम अदालत के मौके पर होगा वो जी उठे नूरानी जिसमों की तरह रूहानी जिसम नहीं होगा वो एक ऐसे जिसम होगा जो फना या कभी खतम नहीं होगा उसके पास महज हमेशा तक जिन्दा रहनी की खासियत होगी हर जी उठे शक्स का जिसम उसकी रूख की पैमाईश के मताबक चमकेगा रूख की पैमाईश की सता जिसकदर बुलंद होगी उतना ही ज़्यदा उसका जिसम चमकेगा लेकिन वो जो जहन्नों में गए उनका जिसम बिलकुल भी नहीं चमकेगा आपकी मालूमात के लिए वो जो निजास्याफता नहीं है उनके रूह में सजा पाना और रूह के साथ जिसम के लिहाज से भी सजा पाने का एहसास बिलकुल मुक्तलिफ है वो जो निजासी अफता नहीं और जहन्म में ढाले गए हैं और अभी तक वाजेत के शिकार होंगे और हजार साला बाशाहत के दौरान भी तमाम किसम की शदीद चीज़ारसानि में مग्तला होंगे यह शदीद चीज़ारसानि की तकलीफे उन तकलीफों से बिलकुल मुक्तलिफ हैं जो वो अजीम सफेर तक्त की अधारत के बाद जहन्म की आग की सूरत में पाएंगे और जब वो अपने जिसम हासिल करेंगे जहन्म की तकलीफ और एजियतों का पाताल की एजियतों से मवाज़ना नहीं किया जा सकता वो रूहें उन शदीद तकलीफ का एक साल तक बगएर किसी वक्फे के शिकार रहेंगी वो मुसलसल अजाब में रहेंगे वो सिर्फ एक मरतबा वक्फा कर सकेंगी सिर्फ अजीम सफेर तक्त की अधारत के बाद जब अधारत हो चुकी होगी तो एजियते आरजी तोर पर खत्म हो जाएंगी इसके बाद रूहों को जहन्नों में गंदक की आग में नाकाबल बरदाश्ट तक बरदाश्ट करना होगी जब उनके पास जिसम होगा तो एसास ज्यादा हकीकी होगा और दर्द का तजर्वा भी बहुत शदीद होगा अधीम सफेद तक्त की अधारत के बाद वो आग की जील या गंदक की जील में डाले जाएंगे और ये अधियत वजाते खुद पाताल की तकलीफ से जज़दा शदीद है और सबसे बढ़कर ये है कि वो और ज़्यादा तकलीफ महसूस करेंगे क्योंकि अब उनके पास जिसम होंगे मजीद ये कि इसका क्या मतलब है कि मौत अपने मुर्दे दे देगी जैसा कि मरकूम है कि गुनाख की मजदूरी मौत है वो रूहें जो निजात की आफ़ता नहीं है मौत का शिकार होंगी यानि के हमेशा की सजा की क्योंकि उनके गुनाख की मजदूरी मौत है लेकिन आखरी अदालत से पहले वो पाताल में अब्तदाई सजा से दोचार होंगे और जब ये रूहें एक लम्हे के लिए अपनी सजा से रहाई पाएंगी तो हवाला इस बारे में बताता है कि मौत अपने मुर्दे दे देगी ये लोग पाताल की सजा से मुक्तसर वक्त के लिए आराम पाएंगी लेकिन जब वो आखरी अदालत के बाद की सजा के बारे में सोचेंगी तो उनका दिल सख्ट परेशान, खौफजदा और रंजीदा होगा उनके दिल में ये परेशानी और खौफ क्यूं होगा? वो अजियतें जो वो हजार साल के लिए बरदाश करेंगे बहुत खौफ़नाक होंगी लेकिन वो इस वज़ा से ज़्यादा खौफजदा होंगे कि वो जहन्नम में गंदक की आग में डाले जाएंगे अगर लोग बुराई में रहते हुए दूसरों को धोका देते रहेंगे तो उनका दिल खौफ से बर जाएंगे दरसल वो खौफजदा हैं कि वो जहन्नम में आग की जील में डाले जाने की बजाए गंदक की जील में डाले जाएंगे गंदक की जील आग की जील से बिलकुल मुख्तलिफ है गंदक की जील आग की जील से साथ कुना ज्यादा गर्म है और गंदक की जील में रूहें ना तो सांस ले सकेंगी ना बोल सकेंगी और ना ही हरकत कर सकेंगी वो इसकदर नाकाबले बरदाश तकालीफ और रिजितों में मुझतला होंगी कि वो अपनी जिस्पों को बिलकुल भी हिला नहीं पाएंगी मैंने और आपने कभी इसका तज़र्पा नहीं किया चुनाचे हम इसका तसवर भी नहीं कर सकते कि बगार हिले हम किस किसम की शदी तकलीफ में मुझतला होंगे लेकिन खुदा बाप ने मुझे इस बारे में वजाह से बताया है मैंने फिर्दोस और जहन्नम के पेगाम को बियान करते हुए या इसी मौज़ों पर किताब लिखते हुए किसी भी शदी को कम या ज्यादा नहीं किया है जैसा खुदा बाप ने मुझे बताया है मैंने वैसा ही बियान किया है अगर मैंने कुछ मिटाया या इजाफा किया है तो मुझे जूट बोलने का इजाम होगा और खुदा मुझे मुझे मौफ नहीं करेगा ये ऐसा काम है जिसे मैं करने की हमद भी नहीं कर सकता मैं खुदा के खौफ की वज़े से ऐसा नहीं कर सकता मैंने ninety जहन्म पर लिखियाने मारी किताबे वैसे ही लिखी हैं जासा झासे ही ने मुझे बताया है तो वो जो निजात क्याफता हैं वो फरिश्टों की खिदमत के लिए शुकर गुजारी के लिए आंसु बहाएंगे मैं आपको बता चुका हूँ कि फिर्दॉस में दाखले के वक्त आप तीन मरतबा खुसी और शुकर गुजारी के आंसु बहाएंगे पहली दफ़ा कब होगा? आप पहली मरतबा साथ साला शादी की जियाफत के मौकवे पर शुकर गुजारी के आंसु बहाएंगे तो मैंने आपको बाकी दो दफ़ा के बारे में नहीं बताया अजीम सफेद तक्ट की अदारत के फौरण बाद आप शुकर गुजारी के आंसु बहाएंगे जब वो जमीन पर अपनी मजबी जिन्दगी रहे हैं तो चर्वाहे हमेशा उन्हें गुनाह ना करने के तालीम देते और बताते हैं के नफस के काम ना करें बलके रूह में दाखिल होने के लिए पाकीज़ी की तक्मील करें चर्वाहों की पर खुलूस तालीमात की वज़े से वो गुनाहों के खिलाफ जद जहद करके और तर्क करके हवा में उठाये जाकर यसु की वाफ़शी का इस्तक्वाल करेंगे और उन्हें साथ साला शदीद ईदर रसानी से भी नहीं गुजरना पड़ेगा और बिलाखर साथ साला शादी की जियाफत और हजार साला बाशाहत से लुफफ अंदोज होंगे और जब उनकी आस्मानी रहाश काहों का इंतखाब हो जाएगा और उन्हें इनामात मिल जाएंगे तो उनके पास शुकर गुजरी क्यांसों बहाने के लावा और कुछ काम ना होगा रहनुमा हमेशा आपसे दर्खास करते हैं कि बुराई से बचें और गुराहों से किनारा करें और रहनुमाओं ने आपसे कहा है कि हमेशा इमान काइम रखें और हमेशा सीधे रस्ते पर चलें लेकिन उन रूहों के बारे में क्या जो निजात्याफता नहीं है वो पुकारेंगे लेकर वो चर्वाहे को बुलाने के काबल नहीं होंगे सीनियर पादरी साब बराए महरबानी अलतार पर से चिलाईए और उस वक्त वो अफसोस करेंगे कि उन्होंने गुनाह किये जो उनको मौत की तरफ ले गए उन्होंने पेगाम को नजर अन्दास किया गफलत बरती और आखिरेकार उनकी खुदा के सामने अदालत हुई कता नजर इसके के वो कितनी तंदेही से पच्च्टाएंगे लेकिन इसका कोई फाइदा नहीं होगा वो ये कहते हुए रोएंगे कि हमने पादरी साहिबान की तालिमात और कलाम पर अमल क्यूं नहीं किया मैंने खुदा के कलाम पर शक क्यूं किया इस हकीकत को मदे नजर रखते हुए मैं फिर्दोस और जहन्म के पैगाम में कुछ कम करने या बढ़ाने की जुरत किस तरह कर सकता हूँ मैं वो पैगाम सुना रहा हूँ जो खुदा बाप ने मुझे दिया है अगर आप इस पैगाम पर एमान लाते और इसकी ताविदारी करते हैं तो ये आपके लिए बाएसे बरकत होगा लेकिन अगर आप इस वर यकीन नहीं करते तो आपको हमेशे तक पच्टाना होगा बराए महरबानी इसे जहन में रखिए मेरी खाहिश है कि आप मेंसे कोई भी जहन्मे ना डाला जाए मुझे अमीद है कि आप मेंसे कोई भी यसु और उसके कलाम को इस वज़ा से तरक नहीं करेगा कि वो आपके इल्म से मताबकत नहीं करता खुदा का किलाम कभी भी इंसानी सोच और इम से मताबकत नहीं रखता सूरज और चांद साकत है बाइबल में सचाईयों का बियान है लेकिन इस पर कौन इमान रखता है जब मैं इस अलतार से बीमारों के लिए दौा करता हूँ तो बेश्मार लोग बजरिया इंटरनेट और सेटलाइट शिफा पाते हैं इस सब को अपने इल्म और साइंस से कौन आहाते में ला सकता है आखर में इसका क्या मतलब है कि पाताल अपने मुर्दे दे देगा हम इस तरह से समझ सकते हैं कि वो रूहें जो निजातियाफता नहीं और पाताल में हैं वो इस जमीन पर आ जाएंगी लेकिन जैसा कि किताब हैवन टू में लिखा है कि ये वो गुनाहगार है जो अदालत के दिन खुदा का सामना नहीं कर पाएंगे चुनाचे उनका पाताल में ही हिसाब होगा दोबारा बतादू कि ये वो रूहें जो निजातियाफता नहीं है और उनका हिसाब पाताल में अधीम अधालत के वक्त होगा texto और वो सित्याफ़ आफुमें थी उनका बालाई बर्दख में हिसाब होगा और यहाँ पर एक और अहम बात यह है कि अजीम अदालत के वक्त पहले आस्मान की जगें यानि के बालाई बजख और पाताल खुल जाएंगे और वो एक वाहद मकाम की तरह बन जाएंगी कता नदर इसके कि वो अजीम अदालत की जगा से कितनी दूर हैं वो अपनी रोहानी आँखों की मदद से सब को देखने के एहल होंगे आलम-बाला और पाताल रोहानी जगें हैं लेकिन दूसरे तीसरे और चौते आस्मान के बरकस वो इस जमीन पर हावी हैं चुनाचे जब आलम-े-बाला और पाताल के रोहानी दर्वाजे इस जिस्मानी जगा पर खुलते हैं तो ऐसा लगेगा कि वो एकठे इस जमीन पर वुजूद रखते हैं। पिछले हफ़ते की खबर के मताबक एक साइसदान ने Aàiलान किया है कि मिस्ठी एहराम के खाममाल का तालोग शायद इस जमीन से नहीं बलके किसी दूसी दूसी दुनिया से है। उसका कहना है कि एहराम जिस खाममाल से तयार हुए हैं उसे हम यहां नहीं ढून सकते हैं। उसकी थियूरी की वजाहत के लिए मुझे एक काख़ात मौसूल हुए हैं लेकिन मैं इस ख़त को हाजरीन के सामने वक्त की कमी के बाइस नहीं पढ़ सकता आप जानते हैं कि आप दूसरे आस्मान के वजूद को इस जबीन पर देख सकते हैं जब इस मकाम का दर्वादा खुला था मिसाल के तौर पर बादल जो अचानक नमुदार होते और पलक जबकते गाइब हो जाते हैं उनका तालुक दूसरे आस्मान से है लेकिन अगर आप उनका एसास किये बगएर महद उन्हें देखें तो आप शायद सोच सकते हैं कि उनका तालुक पहले आस्मान से है मिसाल के तौर पर अजीम अदालत के मौके पर पाताल की जगें खुल जाएंगी चुनाचे पाताल के लोग इस तरह से नमदार होंगे जैसे वो कमरे अदालत में खड़े हैं लेकिन जैसे तारीकी रोश्टी का सामना नहीं कर सकती इसी तरह पाताल के दर्वाजे खुले होने के बावजूद वहां के लोग इस जमीन पर नहीं आ सकते जैसा कि मैंने अक्सर आपको बताया है कि जब मैं अपने गैसमेनी नामी दौा के घर में था तो मेरे नाइब हर वक्त मेरे साथ थे उस वक्त एल्डर चुई, डिकन एड़ड ली, डिकन जौनी किम और डिकन माइकल ली इस दौाईया घर में मेरे साथ थे हमने गुफटगो की और कुछ जिसमानी तर्बियत भी की आस्मान बिलको साफ शफाफ था, कोई बादल नहीं था लेकिन एक लम्हे में बहुत से बादल नमुदार हुए, बादल बहुत खुबसूरत और शफाफ थे खुबसूरत बादलों ने फौरण ही गायब होना शुरू कर दिया हमने ये एक खुबसूरत मनजर बगएर बादलों के आस्मान पर देखा बहुत खुबसूरत और शफाफ बादल मुखतर लम्हे में आई और गायब हो गए जब हमने आस्मान की तरफ देखना छोड़कर एक दूसे से गुफटगु शुरू की तो फिर कहीं बादल दिखाई नहीं दिये लेकिन जब हमने सर उठाकर आस्मान की तरफ देखा तो अचानक बादल नमुदार हो गए सबसे दिल्चस्प बात ये थी कि जब हमने किसी मौज़ू पर बात करनी चाही और वापस मोड़कर गुफटगु शुरू की तो हमारी नदर के सामने की बादल गायब हो गए और दूसरे बादल हमारी पिछली जानब नमुदार हुए और ऐसा कई मरतबा हुआ जब मैंने लोगों को बताया कि हमारी गुफटग के दौरान शायद हमारी पिछली तरफ के बादल पहले ही गायब हो गए है लोगों ने पीछे मुड़कर अस्मान पर देखा और वो बादलों को मौजूद ना पाकर हैरान रह गए हमने अक्सर अकात अपने घरों और काम की जगों पर ऐसी चीजों का तज़र्बा किया है लेकिन आप मेंसे अक्सर इस हकीकत पर शक करते हैं वो शायद पूछे कि यह जूबा कैसे हो सकता है जैसा कि तारीकी रौश्टी का सामना नहीं कर सकती इसी तरह पाताल के दर्वाजे खुले होने के बावजूद वहां के लोग इस जमीन पर नहीं आ सकते वो पाताल में होंगे लेकिन जगें खुली होने की वज़े से वो जिस्मानी लिहास से अजीम अदालत की तर्टीब देख सकते हैं और अगर वो खुद भी अदालत में खड़े होंगे तो उन्हें भी हिसाब देना होगा वो रूहें जो निजात्याफता नहीं है वो खुदा के तक के बाएं जानिब होंगे जबके निजात्याफता रूहें खुदा के तक के दाएं जानिब होंगे ये जगा की तर्टीब यसू ने मती 25 बाब 21-46 आयात में बताई है जब वो एक तमसील में अजीम अदालत के बारे में बात कर रहा था उसने रास्तबाद लोगों को भेड़ से तश्वी दी और गैर निजात कि आफ़ता लोगों को बकरी से तश्वी दी वो 33 सायत में फर्माता है कि भेड़ें उसके दाहने और बकरियां बाएं जानब होंगी अजीज बेहनों और भाईयों खुदा बाप अगर खुद भी परकता है तो वो इसे बगएर किसी गलती के कर सकता है लेकिन जब वो अदालत करता है वो यसू मसी और रुहल कुदस को साथ शामिल करता है बाईवल मुकदस से हमें कुछ आयात मिलती है जिन से हमें मालूम होता है कि यसू और रुहल कुदस के पास भी अदालत का इक्तियार है मिसाल के तौर पर यूहना पाँच बाप सताइस आयत में मरकूम है बलके उसे अदालत करने का भी इख्तियार बक्षा इसलिए के वो आदमजाद है रूहल कुदुस को मदे नदर रखते हुए यूहना सोला बाप आठ आयत में यू लिखा है और वो आकर दुनिया को गुनाह और आस्बाजी और अदालत के बारे में कुसूरवार ठहराएगा मिसाल के तौर पर यूह बेटा और रूहल कुदुस भी खुदा बाप के साथ अदालत में शमूरियत इक्तियार करेंगे यूसू जो के बेटा है और रूहल कुदुस ये गरंटी देंगे के खुदा बाप की अदालत सचाई परमावनी है ये इसलिए के यूसू इस जमीन पर इनसानी जिसम में आया और हर शैका तुजरवा किया जिस से इनसान गुजर सकता है और रूहल कुदुस भी इनसानों के दिल को बहुत अच्छी तरह से जानता है मिसाल के तौर पर जब खुदा बाप ने किसी शक्स के लिए अदालत की कि वो किस मकाम में जाएगा और उसे किस किसम काई नाम मिलेगा तो ये रूहल कुदुस के नौफलों और मुबार्खबादियों के मताबिक होगा तब फिर यसू और रूहल कुदुस एक बार फिर इनसानी काश के सिलसले से गुजरते हुए इस तज़र्बे के हवाले से बात करेंगे लेकिन ये अदालत का इक्सिताम नहीं होगा खुदा बाप अकेला बिलकुल कामिल है और वो कामिल इस वज़ा से है के यसू और रूहल कुदुस दोबारा बोलेंगे और इसे बिलकुल सच साबित करने के लिए कोई और कदम नहीं है मैंने फिर्दौस के वाइजों की सीरीज के दूसरे वाइज में आपको बताया था कि आस्मानी बाशाहत में दरजात हैं इन दरजात में पहले दूसरे तीसरे और चौथे दरजे हैं यानि के एलिया नूह और अबरहाम ये अजीम अदालत में खुदाय तसलीस की मदद करेंगे अब अजीम अदालत में उनके लिए मदद करना जब उनकी अपनी परक हो चुकी होगी तो वो दूसरे के सामने परके नहीं जाएंगे बलके वो अदालत से मुस्तस्ना होंगे एलिया और नूह का जिन्दा उठाया जाना इस हकीकत का सुबूत है कि वो बे गुनाह थे रोहानी कानून कहता है कि गुनाह की मजदूरी मौत है लेकिन पेगंबर आस्मान पर उठाये गए थे ये इस बात का सुबूत है कि उन में मजद कोई गुनाह नहीं था अबरहाम इमानदारों का बाप और मुसा इस जमीन का इंतहाई हलीम और महरबान शक्स था और इस जमीन पर होने के बावजूद उसने एक दोस्त की तरह खुदा से बाचीत की कुछ शायद सोचें कि मुसा भी मर गया लेकिन यहूदा पहला बाब नौ आयत में मरकूम है कि मुकरब फरष्टे मिकाईल ने मुसा की लाच की बाबत इबलीज से बहसु तकरार की इस से हम देखते हैं कि मुसा की लाच एक मुखति हमानी बाशाहत में ले जाई गई मुकरब फरिष्टे मिकाईल ने मुसा की लाश के लिए इबलीस से बैसों तक्रार की इबलीस ने तक्रार की कि मुसा की लाश जमीन पर रहनी चाहिए लेकिन मुकरब फरिष्टे मिकाईल ने इबलीस को ये कहते हुए ढांटा कि लाश आस्मान पर उठाई जानी चाहिए ये जगड़ा इस वज़ा से हुआ क्यूंकि मुसा ने पुराने वक्तों में एक मिस्री को कतल किया था मिकाईल ने इबलीस को वदाहत की कि मुसा बयाबान में 40 साल के आजमाईशों के बाद मुकमल तोर पर पाकीजा हो चुका है और बयाबान में इसराईलियों की 40 साला खिद्मत की वज़ा से भी पाक है चुनाचे खुदा ने तस्लीम किया और माना कि इस रुए जमीन पर मुसा सबसे ज़्यादा महरबान शक्स था इसका मतलब है कि मुसा में अब कोई गुनाह नहीं था इसलिए यसू जब अपने तीन शागिर्दों के साथ पहाड पर गया तो मुसा यसू के सामने एलिया के साथ नमदार हुआ मुसा और एलिया आस्मान से यसू को मिलने के लिए आए दूसरे लोग जो के वफात पा चुके थे उनका कयाम आलम बाला में था लेकिन मुसा और एलिया इसलिए आस्मान से आए क्योंकि उन में कोई गुनाह नहीं था यहुदा की किताब में मौजूद वजाहत इस हकीकत को तक्वियत देती है कि मुसा में कोई गुनाह नहीं था और उसका जिसम जिन्दा आस्मान पर उठाया गया था हमारे खुदाबाप ने मुझे बहुत तफसील से इन असरार के बारे में बताया है चुनाचे मैं उनकी तारीम दे सकता हूँ अबरहाम भी जिन्दा आस्मान पर जाने की एहलियत रखता था लेकिन अबरहाम को आलम बाला की जिम्मेदारी देने के लिए खुदा ने उसकी जमीनी मौत की इजाज़त दी मुसा आस्मान की बादशाही में नहीं ले जाया गया बलके वो आलम बाला में गया क्योंके उसे आलम बाला की जिम्मदारी सभालनी थी इसी तरह एलिया, नूफ, अबरहाम और मुसा अपनी पाकीज़की और कामलियत की वज़े से पहचान रखते हैं चुनाचे वो अजीम अदालत के वक्त तमाम फजल पाएंगे और उनके कामल आस्मानी जिसम होंगे उन्होंने तमाम फजल और एनामाथ अजीम अदालत के सामने हासल किये हैं और उनके जिसम कामल आस्मानी होंगे लेकिन वो अदालत से पहले अपनी जाती रहने वाली जगहों पर नहीं जा चुके होंगे वो खुदा के तक्त के गिर्द ठहरेंगे या खुदा के काम में मौाविनत के लिए जमीन पर आएंगे और अजीम अदालत के वक्त वो खुदा के तक्त के करीब अदालत के काम में मदद करेंगे एलिया और नूफ जैदा कुछ नहीं करेंगे बलके हकीकत ये है कि वो इनसानी काश्ट का बेहतरीन फ़ल है और वो अदालत का मैयार बन गए है अबरहम मौवनत करेगा इमान के तहट यानी इमान के रुकता नदर से और मुसा मौवनत करेगा शरीयत के तहट वो उस शक्स के हवाले से बताएंगे जिसकी अदालत हुई कि उसने किस हद तक खुदा के कलाम की ताब जारी की और कितना फ़ल लाए ये लोग इस तरह से अदालत के दिन मदद करेंगे जैसा कि मैंने पहले बताया कि मुसा इस तगासा का किरदार अदा करेगा क्योंकि वो शरीयत की रूँ से अदालत के बारे में तफसील बियान करेगा जब 1982 में मानमें कलीसिया का आगाज हुआ तो खुदा ने पहले हफ़ते मुझे अजीम सफ़ेद तख्त की अदालत का मनजर दिखाया उसे सिर्फ मनजर दिखाया लेकर उसकी वजाहत नहीं की अब मैं आस्मान और अजीम सफ़ेद तख्त अदालत के बारे में बहुत तफसील से बता सकता हूँ क्योंकि खुदा ने मुझे इसकी तफसीला से अगाह किया है लेकिन उस वक्त मैंने उस मनजर को यसू से हासल किये हुए महदूद फहम और कुछ से समय की कोशिश की थी खुदा के तख्त के दाए जानिब खड़ा हमारा यसू खुदा के फरजन्दों की महबत से बेगुनाही थाबत करता है वो कहेगा कि वो हमारे यसू के खुदा के खुदा किये गए है मुसा इस तगासा का किर्दार अदा करेगा और बहुत से जूरी के अरकान उसके करीब खड़े होंगे मेरा ख्याल है कि 24 एल्डर जूरी के रुकन होंगे अगले हफ़ते में इसके बारे में तफसील से बताऊंगा लेकिन अजीम अदालत खुदा तसलीस और चार पेगम्रों के जरीए सही नहीं होगी खुदाबाब जूरी के अरकान के साथ बहुत एथियाद से अदालत करेगा क्योंकि इससे हमेशा की सजा का फैसला होगा या फिर रूहों के लिए हमेशा जिन्दगी का फैसला होगा अजीम अदालत बशमूल जूरी के उन अरकान के कामल होगी तो वो कौन लोग होंगे जो जूरी के अरकान का किरदार अदा करेंगे और इसके बाद अदालत कैसे होगी इसके बारे में मैं आपको अगली निशस्ट में बताऊँगा मैं आपको इसके बारे में अगले इजलास में बताऊँगा खुलासा ये है अजीज बेहन और भाईयो मैंने आपको बताया था कि अजीम सफेद तख्ट की अदालत इस जमीन पर मुरुकत होगी और मुनसिफ खुदाबाप एक खास रूप में खुद नीशे आएगा खुदा के तख्ट के दाएं जानब निजात्याफता रूहें होंगी और बाएं जानब वो रूहें होंगी जो निजात्याफता नहीं है आपको इस से गलत फहमी का शिकार नहीं होना चाहिए आपको इस रूहानी तराजर को जिसमानी इर्म से समझने की जरूरत नहीं है वो रूहें जो निजात क्याफता नहीं हैं खुदा के तक्त के सामने नहीं आएंगी बलके वो पाताल में रहेंगी लेकिन क्योंकि उस मकाम का दर्वाजा खुला होगा तो हम महसूस करेंगे कि वो भी उसी जगा पर मौजूद है पैदाइश के एजलासों के दोरान मैं पहले आपको वजाएस से बता चुका हूं कि खुदा चल कर बाग एदर में नहीं आया था लो खुद चल कर बाग एदर में नहीं आया था बलके उसने अपनी रूख को अलग करके इस जमीन पर नीचे भीजा खुदा चौथे आस्मान पर था और रुहानी मुकाम के लिए उसने दर्वाजा खोला और फिर अपनी आवाज से आदम को तर्वियत दी अजीम अदालत इस तर्टीब से होगी और खुदा बाप बजाते खुद इसे सरअजाम नहीं देगा बलके वो खुदा बेटे और खुदा रुह रुह कुदस को भी खत्यार देगा वो अपने साथ उने भी जजज बनाएगा शरीयत की अदालत में हम देखेंगे के तीन जजज कानून के तकाज़े पूरे करेंगे बड़ा जजज दर्मियान में होगा और दो दूसरे उसकी मदद करेंगे हम इस मनज़ को फिल्मों और नावलों में देख सकते हैं इसके इलावा चार पेगंबर भी होंगे जो अजीम अदालत से मुस्तस्ना होंगे जो इस अदालत को मज़ीद कामिल बनाने के लिए मदद करेंगे इलावा अजीम खुदाबाब जूरी कारकान भी रखेगा ताके रास्त और कामिल अदालत अमल में आए इस तरह से बगहर गलती के दोनों के लिए अदालत होगी वो जने हमेशा की जन्दगी मिलेगी और वो जने हमेशा की सदा अगर अजीम अदालत के मौके पर कुछ गलतीां होती है हो सकता है जो निजात याफ़त हुँ वो जहन्नम में डाल दिये जाए या जो निजात पाने में नाकाम रहे वो आसमान में दाखिल हूँ इसलिए खुदाबाब अजीम अदालत बहुत सक्त और इनसाफ के लिहाद से करेगा हट्ता कि वो काम जो आपने पहुशीरगी में किये और वो अलफाज जो आपने बगएर किसी मुआफी के बोले उनका भी हिसाब होगा और आपको उसका इनाम या सदा मिलेगी इसलिए इमानदारों को कोई ऐसा काम नहीं करना चाहिए जो किसी सदा का बाइस हो बलके ऐसे काम करें जिनका खुदा से इनाम मिले इबरानियों 11 बाब 6 आयत पे मरकूम है और बगएर इमान के उसको पसंदाना नमुम्किन है इसलिए कि खुदा के पास आने वाले को इमान लाना चाहिए कि वो मौझूद है और अपने तालिबों को बद्दा देता है मैं यसु के नाम में दौा करता हूँ कि तमाम अरकीन इमान के आमाल से इस जमीन पर अपनी जिन्दगी के दौरान खुदा को खुश करेंगे और यौम अदालत पर बहुत से इनामात हासिल करेंगे आमीन बिमारों के लिए दौा मैं उन सब लोगों के लिए दौा करूँगा जो बिमार हैं आप अपने बतन के उस हिस्सा पर अपना हाथ रख लें जहां पर बिमारी है और इस दौा से इस्तफादा कीजिए अगर आप बिमार नहीं हैं लेकिन अपनी दिली मुरादें पाना चाहते हैं तो अपना हाथ अपने सीने पर रख लीजिए खुदा का जिन्दा किलाम वक्त और फासले की कयूद से आज़ाद है और आपके इमान के मताबिक आप के लिए काम करेगा आप जहां कहीं भी हों अगर इमान के साथ इस दौा को कुबूल करेंगे तो आप खुदा की कुद्रत के हैरान कुन काम देखेंगे हालिलुया गादर मुतलिक खुदा तू जो महबबत है अपने बच्चों पर अपने हाथ को रख और तमाम जीसियन देखने वालों पर भी जो इमान से इस दौा को टीवी के जरीया कुबूल करते हैं अपना हाथ इन पर रख और अपने अजीब काम जो वक्त और फासले की कयूद से आजाद हैं इन तमाम लोगों की जिन्दगियों में दिखा जो दुनिया के किसी भी कुने में हैं उनको ऐसा इमान अता फर्मा जिसके वसीला से उनके तमाम शुकूक और शुभात खत्म हो जाएं इनकी जिन्दगी से तमाम दुख और मुश्किला जाती रहें रुहल कुद्स की आग से जला कर और यिस्व के पाक खुन के वसीला से धो कर पाक कर दे सर से लेकर पाउं तक सारे जिस्म में खुदा की अजीम तखली की कुवत आशकार हो मैं खुदावंद यस्व मसी के नाम से दुश्मन अब्लीस और शैतान तमाम बिमारियों जरासीमों और कमजोरियों को हुक्म देता हूँ कि इन बदनों से अलग हो जाएं तमाम चूद की बिमारियां जाती रहें हर वो बिमारी चुला इलाज है और नई द्रियाफ शुदा बिमारियां रूहल कुद्स की आग से जल कर भस्म हो जाएं आप बिमारी से पाक होकर जोर पाएं मेदे का कैंसर, फेपडों का कैंसर, रहम का कैंसर, जिल्द का कैंसर, आंतों का कैंसर, एड्ज, लुकीमिय, जहनी अमराज, दिल का आरज़ा, फेपडों की बिमारिया, हर किसम के जनाना अमराज, बलंद फशार खून, शूगर, जिल्दी अमराज, हर किसम की सोजन जाती रह प्रतीजे में पैदा होने वाली हर जिस्मानी तकलीफ यिस्सू के नाम में जाती रहे। बीमारी के वज़ा से थकान, नजला, जुकाम और गिलर जैसी बीमारियां रुहल कुद्स की आग से जल कर भस्म हो जाएं। मिर्गी, जहनी माजूरी, जहनी दुबाओ और तमाम जहनी बीमारियां यिस्सू मसी के नाम से जाती रहें। हर किस्म की तारीकी खत्म हो जाए और इनके दिलों में इत्मिनान और शादमानी आ जाए। खुदाबाब तखलीक की अजीम तरीन कुवत के वसीला से ये जिस्म जो कमजोर हो चुके हैं दुबारा से जोर पाएं। फालिज के जक्रे आजाद हो जाएं और लंगडे चलना और चलांगे लगाना शुरू करें। नजर की कमजोरी जाती रहे बहरे सुनना शुरू कर दें। अंधे बिनाई हासिल करें। और गुंगे लोग बोलना शुरू कर दें। खुदाबाप बांच खवातीन को उलाद की बरकत अता फर्मा। तूटी हडियों को जोर दे और जिस्म के तमाम जले हुए हिस्से मकमल तोर पर शिफाजाब हो जाएं। नशा के लारत में गिरिफतार लोगों को रुहल कुद्स की आग के वसीला से पाक और साफ कर दे। जिस्म के तमाम मुर्दा खुलिये जिन्दा हो जाएं। तमाम तारीकी जाती रहे और अबलीस की कुवतें निकल जाएं। मैं यिस्मसी के नाम से हुक्म देता हूं कि दुश्मन अबलीस शैतान और हवा की अमलदारी का हाकिन अपना कब्जा छोड़ दें। और उनके तमाम कासिद भी यिस्मसी के गादर नाम में निकल जाएं। तारीकी की नापाक धोका देने वाली और गुम्रह कर देने वाली कुवतें यिस्मसी के नाम में दूर हो जाएं। बे इमानी और ना इंसाफी की बद्रूहें जाती रहें। तमाम तारीकी जाती रहें। तेरा नूर चमके, खुदाबाब इनकी रूहों को भी इनके जिस्म के साथ मजबूत फर्मा, इनको गुवत दे कि ये तुछ को पुकार सकें, इनको गुवत दे कि ये अपने गुनाहों को तरक कर सकें, इनकी जाने इस दुनिया में रहत पाएं और इनकी जिन्दगियां तेरी नजात के पैगाम को सुनकर कुबूल करें, और नजात हासिल करें, इनके खांदानों को हर किसम के हादसात और तबाहियों से महफूज रख और इनको बरकर दे कि वो एक खुशहाल जिन्दगी बसर करें, एए खुदा अपने फर्जंदों को घरों और कारोबार की ज अंदर आना मुबारक हो, इन्हें बरकर दे ताकि ये लोगों को कर्ज दें, लेकिन किसी से कभी कर्ज ना लें, इन्हें हिकमत और अखल दे, और उन पर फजल कर, कि वो रुह कुद्स से मामूर हो जाएं, खुदा अपने खादमों को वो काम करने की तौफीक और फजल अत करें, अपने अजाइब का जहूर फर्मा ताकि वो अपने लबों से तेरी गवाही दें, कि वो तुझ से मिले हैं, और तू उनकी दौाओं को कुबूल करता है, खुदा बाप, मैं तरह शुक्री अदा करता हूं, और सिर्फ तुझे ही सारा जलाल देता हूं, मैं चलक करता हूं, कि वो तुझे ही सारा हूं ।ुदा हूं अभाग धन्यों से खिए प्सक्रावन।